हेलो दोस्तों, Taste Bihar ka चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग instant breakfast recipe बनाएंगे। इसको आप टिफ़िन में भी बना के लेके जा सकते हैं या फिर घर में भी बना के खाइए। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं, और अच्छा लगे तो चैनल को subscribe भी कीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग पालक लेंगे। पालक को दो तीन पानी में अच्छे से वॉश कर लेंगे। उसके बाद इसको थोड़ा सा ब्लांच कर लेंगे हम लोग। तो पाँच मिनट के लिए बॉयल करेंगे। उसके बाद इसको आइस क्यूब डाल के पानी में बॉइल्ड पालक को डाल देंगे, जिससे इसका कलर चेंज नहीं हो। तो ब्लांच करने के बाद दोस्तों अब हम लोग पालक को ग्राइंड कर लेंगे। इसका एक फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए दोस्तों पालक ग्राइंड हो गया है। तो अब एक कढ़ाई लेंगे, इसको लो लो टू मीडियम फ्लेम पे उसमें तेल डालेंगे और जब तेल गर्म हो जाए तो उसमें जीरा डालना है और एक दालचीनी का टुकड़ा। इसमें आप अपने मनपसंद स्पाइसेस डाल सकते हैं, जैसे कि इलायची हुआ, दालचीनी हुआ, आ, काली मिर्च हुआ, लौंग हुआ और काजू भी थोड़ा सा डाल सकते हैं। तो उसी के साथ मैंने एक आलू को कट करके इसमें डाला है और थोड़ा सा बॉइल्ड मटर है उसको भी डाल दिया मैंने। और इसको दो से तीन मिनट तक कुक करना है, जिससे आलू थोड़ा सा कुक हो जाए। और उसके बाद इसमें एक प्याज को मैंने कट करके डाला है और प्याज को भी थोड़ा सा कुक करना है। उसके बाद अब हम लोग एक चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और थोड़ी देर इसको चलाएंगे, जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। अब हम लोग इसमें एक कट किया हुआ टमाटर डालेंगे और इसको भी थोड़ी देर कुक करना है। उसी के साथ दोस्तों अब हम लोग इसमें थोड़ा सा सूखा मसाला डाल देंगे और फ्लेम को थोड़ा सा लो कर देंगे। तो सूखा मसाला में मैंने लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर और उसी के साथ थोड़ा सा गरम मसाला मैंने डाला है। तो सबको डाल के थोड़ा सा मसाला कुक होने तक इसको पकाना है कवर करके। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा आ, मसाला कुक हो गया है और सब्जी भी कुक हो गया है। तो अब हम लोग ये जो आ, पालक को ग्राइंड करके रखे हैं, ये पालक का पेस्ट इसमें डाल देंगे। और उसी के साथ थोड़ा सा मैंने पनीर डाला है। अगर आपके पास पनीर है तो डाल सकते हैं और और ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा ये। पनीर डालने के बाद दो से तीन मिनट तक कुक करना है।
और थोड़ी देर थोड़ी देर बाद इसको चलाते रहेंगे। और जब सब चीज़ अच्छे से कुक हो जाएगा दोस्तों तो अब हम लोग इसमें लास्ट में चावल डालेंगे। इसमें अगर आपके पास बचा हुआ चावल है तो वो डाल सकते हैं या फिर फ्रेश चावल भी बना के डाल सकते हैं। तो उसके ऊपर थोड़ा सा मैंने एक चम्मच घी डाला है और उसी के साथ अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल के सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। लास्ट में थोड़ा सा नींबू का रस भी इसके इसके ऊपर आप डाल सकते हैं। तो पालक राइस बन के रेडी है दोस्तों। देखिए कितना आसान है पालक राइस बनाना। आ, इसको बना के आप बच्चे को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, लंच में लेके जा सकते हैं। और रेसिपी अगर पसंद आए दोस्तों तो share करना भी ना भूलिएगा, लाइक करना भी ना भूलिएगा और चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा। Thank you, फिर मिलते हैं दोस्तों।